हेलो और ये नेगवाफ फिर से आप से आप से पोई के नूड़ों में स्वागत करता हूँ और आज के सुड़ों मैं आपको जानने को मिलेगा कि आप क्रेइट कार्ड के अगेंस्ट लोन कैसे ले सकते हैं इस टाइप का मेरे चैनल पर ये पहला वीडियो नहीं है इस तरह के वीडियो मैं अपने चैनल पर अप्लोड कर चुका हूँ जिसमें मैंने आपको एकसेस बैंक के क्रेइट कार्ड के अगेंस्ट लोन लेकर दिखाया हुआ है HDFC बैंक के क्रेइट कार्ड के अगेंस्ट मुझे लोन का ओफर मिला हुआ है तो अगर आप उनके बारे में जानना चाहते हो तो उन वीडियो का लिंक वी उपर आई बटन में दे दूँगा आप चेक आउट कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आपके पास में अगर RBL बैंक का क्रेइट कार्ड है तो उस पर अगर आपको लोन का ओफर मिला हुआ है तो कैसे आप चेक कर सकते हो और अगर आपको पसंद आ गया यानि उस पे रेट ओफ इंटरेस्ट वगरा अच्छा आपको मिल रहा है प्रोसेसिंग फी विगरा कम लग रहा है और आपको एक्चुल में नीड है लोन की तो आपके इस तरह सब बैंक कार्ड में क्रेइट करवा सकते हो इसके बारे में जानने को मिलेगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंफर्मेटिव होने वला है और एक शिच में आपको और बतादू से अगर आपके पास में क्रेइट कार्ड है लेकिन अभी तक आपको इस तरह के ओफर नहीं मिले हैं तो क्रेइट कार्ड को अब कैसे यूज करो जिससे आपको भी इस तर पर देखने को मिलता रहता है तो चलिए आप से भी और ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आज किस टॉपिक को शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि RBL बेंक के क्रेइट कार्ड के अगिस्ट लोन कैसे लिया जाता है तो RBL बेंक के क्रेइट कार्ड के थूँ लोन लेने के लिए हम यहां बाज यूज करेंगे RBL बेंक माई कार्ड का का जो मेन इंटरफेस है कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर आप माई अकाउंट वाले option पर क्लिक करके अपने कार्ड की credit limit देख सकते हैं cash limit वगरा सब कुछ आप जान सकते हैं जो कि आप देख सकते हो मेरे कार्ड की जो limit है एक लाख एक हजार रुपे है और current में जो मैं कार्ड यूज कर रहा हूँ वो RBL Bank का lazy pay credit card है तो अगर अप lazy pay credit card भी लेना चाहते हैं तो कौन से trick से आप apply कर सकते हैं और approval आपको मिल सकता है उसके बारे में भी हमने एक proper वीडियो बना रखा है आप उस वीडियो को भी check out कर सकते हो हम यहाँ पर बात करने आये हैं RBL Bank के credit card के थुरू आप loan कैसे ले सकते हैं तो उसके लिए हम फिर से home page को उपर आ चुके हैं और home page पर ही आपको एक option मिल जाएगा get instant cash का तो इस पर जस्ट आपने tap कर देना है आगले page में आपको EMI 10 hour select करना पड़ेगा तो मुझे जो loan मिल सकता है वो 12 महीनों के लिए मिल सकता है और इसमें जो maximum eligibility है 54,000 रुपे की है 18 महीनों के लिए मैं ले सकता हूँ जिसमें 37,000 रुपे मैं loan ले सकता हूँ 24 महीनों के लिए 99,000 रुपे का loan ले सकता हूँ और 36 महीनों के लिए मैं loan ले सकता हूँ जिसमें maximum eligibility है 1,35,000 तो अब मुझे यहाँ बर select करना पड़ेगा कि कौन सा मुझे amount चाहिए और उसे के हिसाब से यहाँ पर EMI की मन्त में select कर सकता हूँ तो चलिए हम यहाँ पर एक बार 36 महीनों वाली और 1,35,000 के eligibility चेक करते हैं क्या कुछ है इसमें चार स्टेप में मुझे यह amount मिल सकता है पहला तो मुझे loan offer देखने को मिल गया उसके बाद मैं amount select करना है bank detail एंटर करनी है और OTP verification complete होते ही यह जो amount है मेरे account में credit हो जाएगा तो अभी हम इस 36 मन्त वाले option को select करते हैं next page open हो चुका है यहां पर हमें amount enter करना है जो कि minimum मैं 5000 रुपे का ले सकता हूं और maximum जो आपने देखी लिया एक लाग 35,000 रुपे का मैं ले सकता हूं maximum amount आपने देखी लिया तो अभी हम यहां पर टैंसर वाल आइकन पर click करते हैं और यहां पर amount जो है जादा नहीं बलकि एक लाग रुपे करके देखते हैं कि हमें क्या कुछ rate of interest लगेगा सब कुछ मैं यहां पर अच्छी तरह से समझ लेता हूं और आपको भी बदा देता ह हमने यहां पर वन लैक रुपेस एंटर कर दिया है और यहां continue वाले option पर click कर देते हैं इतना करते ही अभी आप देख सकते हो जो मेरी EMI बनेगी 3767 रुपे 51 पैसेंगी बनेगी 36 महिनों के लिए यहां पर 10 over है और reducing interest rate per area जो है 21% का लग रहा है processing fee जो है 25 रुपे मुझे pay कर देने पड़ेंगे और इस amount को लेने के लिए बस मुझे यहां पर अपने bank account के detail देनी है अगर मेरे बस RBL bank का account है तो वो आप यहां पर enter कर सकते हो दूसरे bank का account है तो वो आप यहां पर enter करके इसकी जो तीन terms and conditions है इसको बस आपने agree कर देना है यानि right का sign कर देना है और इस loan उनको आप secure करना चाहते हैं तो वो भी आप यहां से ले सकते हैं view benefit वाले option पर click करके आप इसके benefit के बारे में जान सकते हैं तो secure insurance को लेने से आपको यह फायदा मिल जाएगा कि माल लिए आपको भी hospitalized वगरा हो जाते हैं तो उसमें payment वगरा delay हो जाएगी तो उसके लिए आप आपको कोई भी charges वगरा नहीं पे करना पड़ेगा तो यह सारे आपको इसमें benefit वगरा मिल जाते हैं तो हम अभी back आ चुके हैं तो आप मैं यहां पार जैसे यह bank account वगरा एंटर करके verify वडर option पे click करूँगा तो मेरी पास एक OTP आएगा OTP को enter करते ही यह जो amount है मेरे bank account में credit हो जाएगा जिसमें 24-24 घंटे लग सकते हैं तो वीडियो में अपने live देख लिया कि मुझे जो RBL bank के credit card के गिंस्ट loan का offer मिला हुआ है तो आपको अगर मिला है तो कैसे check करना है और मुझे यहां पर rate of interest काफी high लग रहा था इसलिए मैंने इस loan को अपने bank account में credit नहीं तो इसलिए मैंने bank account में credit करके आपको नहीं दिखाया है लेकिन अगर आपको जुरूत है तो यह process complete करके आप ले सकते हैं आप बात करते हैं कि आपको अगर offer नहीं मिल रहा है तो कैसे आपको offer मिल सकता है तो सबसे पहले conditions तो यही होता है कि आपको अपने credit card को regular use करना है ऐस कुछ न कुछ amount जो है अपने credit card से खर्च करो उसके अलावा ऐसा भी नहीं करना है कि आपको जितने limit मिली हुई है उसमें से 80-90% या 100% आप भी उसका use करने लग जाओ कई लोग ऐसी गलती करते हैं जिस कारण सो उनको इस तरह के offer नहीं मिलते और नहीं उनको credit card की limit increase करने का offer मिलता है तो इसलिए आप अपने credit card की जो limit है ना 30-40% का use किजिए और इसी ratio को maintain किजिए तो आपको इस तरह के offer मिलने के जो chances है काफी जाएदा बढ़ जाएंगे और एक last information आपको और देना चाहूंगा कि जब भी आप कोई भी amount खर्च करते हो तो उसको timely आप repayment जरूर से किजिए जो भी आपकी due date होती है उससे आ 3-4-5 दिन पहले आप repayment कर दीचे जिससे आपकी जो repayment history है ना काफी ज़्यादा strong हो जाएगी तो आप भी मेरी तरह multiple credit card use करते हैं तो आपको credit card के against loan का offer मिला है या नहीं मिला है किसी bank की तरफ से हमें comment करके ज़रूर से बताईएग मन में कोई confusion है तो नीचे comment box में पूछ सकते हैं मैं मिलता हूँ किसे new topic के साथ तब तक के लिए जय हिंद वंदे मात्रम